Good morning everyone. I am P.L.Nareda, Assistant Professor, and today I will teach you CHRISTABEL. CHRISTABEL by Samuel Taylor Coleridge. Samuel Taylor Coleridge romantic age के कवि हैं और इन्होंने बहुत ही रहस्यमयी कविता लिखी है जिसका टाइटल है CHRISTABEL. ये एक बैलाड है। बैलाड क्या होती है? ऐसी कविता जिसमें कोई कहानी बताई जाए वो बैलाड कहलाती है। यहाँ पर हम इस कविता में पढ़ेंगे किस तरह से CHRISTABEL, जो कि एक मासूम लड़की है, जेरेल्डाइन उसको अपने प्रभाव में ले लेती है। जेरेल्डाइन एक चुड़ैल है और वो अपनी झूठी कहानी बना करके किस तरह से CHRISTABEL को अपने कंट्रोल में ले लेती है, ये इस कहानी में हम पढ़ेंगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं कहानी की। किस तरह से ये कविता स्टार्ट होती है। CHRISTABEL, CHRISTABEL जो पोइम है उसमें मुख्य जो पात्र है वो CHRISTABEL है। By Samuel Taylor Coleridge, part 1। मैं यहाँ पर आपको बता दूं, CHRISTABEL नामक जो पोइम है उसके दो पार्ट हैं। आज हम इसके पार्ट 1 का अध्ययन करने जा रहे हैं और इसकी प्रथम लाइन देखिए। It is the middle of night by the castle clock. Clock का मतलब होता है घड़ी, और किसकी घड़ी? काजल क्लॉक। काजल का मतलब होता है महल। महल की जो घड़ी है उसके द्वारा 12 बजा दिए गए हैं। It is the middle of night. Middle of night मतलब रात्रि के 12 बज गए हैं। रात्रि का मिडिल है, मिडिल का मतलब होता है 12, बीच, 12 बजना। और 12 बजने का समय किसने बताया है? महल के किले में जो घड़ी है, पुराने ज़माने में हर घर में घड़ी नहीं हुआ करती थी, तो महल जो है वहाँ पर सबसे पहले महल का वर्णन है। काजल, काजल के किले में जो घड़ी है उसमें 12 बज गए हैं। यहाँ पर Coleridge हमें सस्पेंस पैदा करने के लिए 12 बजे का समय बता रहा है। And the owls have awakened the crowing cock. And the owls, owls मतलब उल्लू, have awakened जाग गए हैं, क्रोनिंग कॉक क्योंकि जो कॉक है वो बाग दे रहा है। क्रोनिंग का मतलब बाग देना, कॉक मतलब मुर्गा, मुर्गा जो है बाग दे रहा है। कवि यहाँ पर हमें ऐसे अपशकुनों के बारे में बताना चाहता है जिससे सस्पेंस पैदा हो, पाठक जो है सस्पेंस में चले जाएं। देखो, पहला उसने बताया रात्रि के 12 बजे हुए हैं। अब दूसरा वो बता रहा है and the owls have awaken. Owls मतलब उल्लू ने अवेकन जगा दिया है the क्रोनिंग कॉक, बाग देने वाले मुर्गे को, यानी मुर्गा जो है वो बाग दे रहा है, मुर्गा बोल रहा है। और कैसे बोल रहा है? ट्यूहू ट्यूहू, ये मुर्गे की आवाज़ है।
ये जो है मुर्गा जो है बोल रहा है क्योंकि उसने उल्लू की आवाज़ सुनी है, ट्यूहू ट्यूहू। And hark again the crowing cock, फिर से सुनो, यहाँ पे कवि कह रहा है and hark again the crowing cock, फिर से सुनो। हार्क का मतलब होता है लिसन, लिसन अगेन, क्या? द क्रोनिंग कॉक, क्रोनिंग मतलब बाग, कॉक मुर्गे की, मुर्गे की बाग को आप फिर से सुन सकते हैं। हाउ ड्राउजिली इट क्रू, और ये कैसे ऊँग रहा है। ड्राउजिली मतलब ऊँगते हुए, क्रू कर रहा है, क्रू मतलब आवाज। मुर्गा जो है वो कैसे ऊँगते हुए बोल रहा है, यानी मुर्गा एक्टिव नहीं है क्योंकि रात्रि के बारह बजे हुए हैं और उस समय मुर्गा बोल रहा है। ये गलत है क्योंकि मुर्गा जो है सवेरे बोलता है, चार बजे बोलता है, लेकिन कवि ने यहाँ पे सस्पेंस पैदा करने के लिए बताया है कि मुर्गा बोल रहा है बारह बजे। Sir Leoline the baron rich hath a toothless mastiff bitch. Sir Leoline the baron rich, Sir Leoline जो व्यक्ति हैं वो बहुत ही समृद्ध बैरन है। बैरन एक पद होता है, जैसे कलेक्टर, एसडीएम, तहसीलदार, वर्तमान में ये प्रशासनिक पद होते हैं। ऐसे ही प्राचीन काल में बैरन जो है सामंत के लिए आता था, वो एक उच्च सामंत है। सर लियोलाइन जो है एक बहुत अच्छे सामंत है। Has a toothless mastiff bitch, और उनके एक ऐसी कुत्ती है जिसके दांत नहीं है। टूथलेस मतलब बिना दांतों वाली मोस्टिफ बिच कुत्ती है उनके। She make answer to the clock four for the quarter and twelve for the hour. अब यहाँ पर देखिए, जैसे ही उसने क्लॉक की आवाज़ सुनी, उस कुत्ती ने क्लॉक की आवाज़ सुनी, घड़ी की जो घंटी की आवाज़ आई उसको सुना। She make answer to the clock, वह कुत्ती उस क्लॉक का आंसर देती है, यानी जैसे ही घंटी की आवाज़ आती है टन, और कुत्ती भी बोलती है व्या। फोर फॉर द क्वार्टर यानी पंद्रह मिनट में चार बार, and twelve for the hour और एक घंटे में बारह बार। इस तरह से वो कुत्ती बोलती है। एवर एंड आई, हमेशा, बाय साइन एंड सावर, बौछार की तरह, शाइन एंड सावर बौछार की तरह, यानी जब जब वो घड़ी बजेगी, किले की घड़ी जब जब भी बजेगी तब तक वो कुत्ती बोलेगी। सिक्सटीन शॉर्ट हावल्स, सोलह बार वह धीरे से घुर्राती है। शॉर्ट हावल्स मतलब छोटे हावल करती है। नॉट ओवर लाउड, ज़्यादा जोर से वो नहीं बोलती है। Some say she sees my lady shroud. Shroud क्या होता है? कफन, जिससे मुर्दे को ढका जाता है वो श्राउड कहलाता है, कफन।
कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि ये जो कुत्ती है ये इसकी मालकिन के कफन को देखती है, इसको उसकी मालकिन की जो है डेड बॉडी दिखाई देती है और उस पे जो कफन है उसको देखती है और इसीलिए ये कुत्ती जो है चिल्लाती रहती है। कवि यहाँ पे सस्पेंस पैदा कर रहा है, डरावना एटमॉस्फेयर पैदा कर रहा है। पहले उल्लू की आवाज़, फिर मुर्गे की आवाज़, फिर कुत्ती का चिल्लाना और फिर एक तरह से अपनी मालकिन के कफन को देखना, भूत की जो प्रेसेंस है उसको यहाँ पे बताया गया है। Is the night chill और dark? The night is chill but not dark. कवि यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है, is the night chill, chilly, क्या रात्रि ठंडी है, एंड डार्क, क्या अंधेरी है? द नाइट इज चिली, हाँ रात्रि चिली है, ठंडी है, बट नॉट डार्क, लेकिन अंधेरी नहीं है, यानी उजाला है। The thin grey cloud is spread on high, it covers but not hides the sky. The thin grey cloud, पतले पतले जो बादल है ग्रे स्लेटी रंग के, स्प्रेड ऑन हाई, वो फैले हुए हैं आसमान में। पतले कलर के जो बादल है, पतले यानी ज़्यादा सघन नहीं है, ग्रे क्लाउड, ग्रे रंग के जो बादल हैं, स्प्रेड ऑन हाई, ऊंचे आसमान में फैले हुए हैं। It covers but not hides the sky, इसने कवर तो कर रखा है लेकिन ढक नहीं रखा। इसका मतलब ये है कि ये यद्यपि आसमान में फैले हुए हैं लेकिन इन्होंने पूरी तरह से आसमान को ढक नहीं रहा है। The moon is behind and at the full and yet she looks both small and dull. देखिए, द मून इज बिहाइंड, उन बादलों के पीछे चंद्रमा है, एंड एट द फुल, और पूरा है, फुल मतलब पूरा चंद्रमा चमक रहा है, and yet she looks both small and dull, लेकिन फिर भी शी लुक्स, यहाँ पे चंद्रमा के लिए सी का शब्द, सी शब्द प्रयोग में लिया है। शी लुक्स वह दिखाई दे रही है बहुत स्मॉल एंड डल, छोटी सी और सुस्त, यानी चंद्रमा जो है बहुत छोटा सा और सुस्त दिखाई दे रहा है। The night is chill, the cloud is grey, रात्रि ठंडी है और क्लाउड जो है वो ग्रे है, बादल जो है स्लेटी रंग के है। It is the month before the month of May, और ये कौन सा महीना है? It is month before the month of May, मई से पहले वाला महीना है, अर्थात ये अप्रैल का महीना है। मई से पहले कौन सा महीना आता है? अप्रैल का। कवि कह रहा है कि ये मई से पहले वाला महीना है, अर्थात ये अप्रैल का महीना है। And the spring comes slowly up this way, और इस तरह से बसंत जो है आने वाला है।
कवि यहाँ पर एटमॉस्फेयर क्रिएट कर रहा है कि ये अप्रैल का महीना है और चूंकि अब क्या होने वाला है, and the spring comes slowly up this way, इस तरह से बसंत आने वाला है। पतझड़ के बाद बसंत आने वाला है अप्रैल में, क्योंकि पत्ते झड़ जाते हैं, पेड़ों में पत्ते नहीं रहते और अब बसंत आने वाला है। The lovely lady CHRISTABEL whom her father loves so well. अब देखिए यहाँ पे हमें बताया गया है लवली लेडी CHRISTABEL, CHRISTABEL जो है बहुत ही खूबसूरत लेडी है, whom her father loves so well, और उसके पिताजी उसको बहुत प्रेम करते हैं। CHRISTABEL जो है बहुत खूबसूरत लड़की है और उसके पिताजी जो कि सर लियोलाइन हैं, जो कि एक बैरन हैं, जो बहुत समृद्ध हैं, वो उसको बहुत प्रेम करते हैं। What makes her in the wood so late, a furlong from the castle gate? What makes her in the wood so late? So late मतलब इतनी लेट, वो जंगल में क्या कर रही है। CHRISTABEL जिसको उसके पिताजी बहुत प्रिय हैं, उसके पिताजी उसको बहुत प्रेम करते हैं, डांटते फटकारते नहीं, तो फिर इतनी रात वो जंगल में क्या कर रही है। A furlong from the castle gate, castle gate यानी कासल के किले, किले के गेट से अ फरलोंग बहुत दूर, किले के गेट से बहुत दूर वह यहाँ पे जंगल में अकेली क्या कर रही है। ऐसी कौन सी विपदा आ गई कि वो यहाँ पे जंगल में आई है। कवि उसका आंसर दे रहा है, She had dreams all yesternight of her own betrothed knight. यहाँ पे नाइट शब्द को समझिए, नाइट का मतलब होता है योद्धा। She had dreams all yesternight, पिछली रात उसने सपना देखा। जैसे यस्टरडे होता है ऐसे ही यस्टर नाइट होता है। यस्टरडे मतलब पिछला दिन, यस्टर नाइट मतलब पिछली रात। शी हैड ड्रीम्स, उसने सपना देखा था, ऑल यस्टर नाइट पूरी रात। क्या देखा सपने में? Of her own betrothed knight. Betrothed का मतलब होता है सगाई जिसके साथ हो जाती है, जिसको हम मंगेतर बोलते हैं। मंगेतर के साथ नाइट जो कि एक नाइट है, उसका जो मंगेतर है, जो नाइट है, जो योद्धा है, उसके बारे में सपना देखा था। और उस सपने में उसने बुरा देखा, उसके मंगेतर पे कोई विपत्ति आने वाली थी और उस विपत्ति को बचाने के लिए वो प्रार्थना करने के लिए, and she in the midnight wood will pray, और वह इस मिड नाइट में प्रे करेगी। प्रे मतलब प्रार्थना करेगी, for the weal of her lovers that is far away, for the weal of her lover that is far away. Weal मतलब वेलफेयर, कल्याण के लिए, अपने प्रेमी के कल्याण के लिए, अपने लवर के कल्याण के लिए वो प्रार्थना करेगी इस जंगल में।
जो कि बहुत दूर है, उसका मंगेतर जो बहुत दूर है, उसके कल्याण के लिए वो प्रार्थना करेगी, इसलिए वो जंगल में आई है। कवि यहाँ पे हमें रीजन बताता है why CHRISTABEL comes here. CHRISTABEL यहाँ पे कम क्यों आई है? The reason is clear that yesternight she had dreamed about her, uh, betrothal, which who is a knight and who is far away, जो बहुत दूर है, जो नाइट है, जो योद्धा है, जो लड़ाई में गया है, उसके कल्याण के लिए प्रार्थना करना चाहती है। She stole along, she nothing spoke, the sigh she heaved were soft and low. अब देखिए जब वो महल से आई है तो किसी को बता के नहीं आई है। She stole along, चुपके से आई है। She nothing spoke, किसी से बोल के नहीं आई। अगर किसी से बोल के आती तो शायद उसको नहीं आने दिया जाता, और इसीलिए वो चुपके से आई है। शी स्टोल अलोंग, वो चुपके से आई है। शी नथिंग स्पोक, किसी से नहीं बोला। The sigh she heave, और जो आह वो ले रही है, वर सॉफ्ट एंड लो, वो भी बहुत सॉफ्ट है, बहुत लो है। आहें भर रही है, वो जो सांस ले रही है वो बहुत धीरे धीरे ले रही है। And not was, and not was green upon the oak but moss and rarest mistletoe. Not was upon green upon the oak, वहां पे जो ओक का पेड़ है उस पे नहीं है, क्या नहीं है? And not was green upon the oak, उस ओक के पेड़ पे ग्रीन नहीं है कुछ भी। एंड नॉट, नॉट नहीं है, अपॉन द ओक, ओक के पेड़ पे, but moss and rarest mistletoe, सिर्फ वहां पे काय है और रेरेस्ट मतलब दुर्लभ मिसल्टो पत्ती है, वहां पे कुछ भी नहीं है। कभी-कभी एक या दो पत्ती वहां पर दिखाई दे रही है और कुछ भी नहीं है ओक के पेड़ के नीचे। She kneels beneath the huge oak tree and in silence prayeth she. अब देखिए CHRISTABEL प्रार्थना कर रही है। शी नील्स, वह झुकी हुई है, beneath the huge oak tree. Huge का मतलब होता है विशाल, ओक के पेड़ के नीचे, विशाल ओक के पेड़ के नीचे आकर के वो झुक गई और प्रार्थना करने लगी। एंड इन साइलेंस प्रेथ शी, और वह चुपचाप प्रार्थना करने लगी, वो ईश्वर से प्रार्थना करने लगी। और जैसे ही प्रार्थना करने लगी तो अचानक देखो वहां पे क्या होता है। The lady sprang up suddenly, the lovely lady CHRISTABEL. वो लेडी अचानक उछल पड़ती है जैसे ही CHRISTABEL प्रार्थना करने के लिए नीचे झुकती है ओक के पेड़ के नीचे, और अचानक वो उछल पड़ती है। स्प्रेंग अप का मतलब उछल पड़ती है सडनली। क्यों? द लवली लेडी CHRISTABEL, वो खूबसूरत लेडी CHRISTABEL अचानक उछल पड़ती है। क्यों उछल पड़ती है? It morn as near as near can be, but what it is she can not tell.
इट मॉन, मॉन का मतलब होता है विलाप करने की आवाज, रोने की आवाज, कराने की आवाज, जैसे कोई रो रहा हो, इस तरह की आवाज वो सुनती है। मौन, इसको बोलते हैं मौन। एज नियर कैन बी, और ये बहुत पास थी, but what it is she can not tell, लेकिन आवाज किसकी थी वो नहीं बता सकती थी। उसको अचानक आवाज सुनाई दी, हाँ हाँ, इस तरह की आवाज उसको सुनाई दी, लेकिन वो बता नहीं सकती थी कि ये किसकी आवाज थी। On the other side, it seems to be of the huge, broad-breasted old oak tree. वहां पे जो विशाल सीने वाला, ब्रॉड ब्रेस्टेड मतलब चौड़े सीने वाला, जो ओक का जो पेड़ था, ह्यूज विशाल ओक का जो पेड़ था पुराना, उसके दूसरी साइड से ये आवाज आती हुई सी प्रतीत हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि जिस ओक के पेड़ के नीचे वो झुकी थी उसके दूसरी तरफ से ये आवाज आ रही थी। The night is chill, the forest bare. Is it the wind that moans bleak? कवि यहाँ पे गेस्ट कर रहा, गेस कर रहा है, अंदाजा लगा रहा है और, अ, सस्पेंस क्रिएट कर रहा है। द नाइट इज चिल, रात्रि ठंडी है। द फॉरेस्ट बेर, और फॉरेस्ट जो है वो बैर है। बैर का मतलब होता है विहीन। किससे विहीन? पत्तियों से विहीन, एक भी पत्ता पेड़ पे नहीं है। Is it the wind that moans bleak, क्या ये हवा की आवाज है जो ब्लीक कर रही है, जो मौन कर रही है? क्या ये हवा की आवाज है जो विलाप कर रही है? There is not wind enough in the air to move away the ringlet curl from the lovely lady's cheek. कवि सस्पेंस पैदा करते हुए पूछता है क्या ये हवा की आवाज है, लेकिन उसका रिप्लाई देखो, there is not wind enough in the air, वातावरण में बिल्कुल भी हवा नहीं चल रही है। To move away the ringlet curl, curl घुंघराले बालों की जो रिंगलेट है, रिंगलेट का मतलब होता है बालों की लट। फ्रॉम लवली लेडीज चिक, उस लवली लेडी के जो गालों पे जो घुंघराले बालों की जो लट है वो भी नहीं हिल रही है। हवा तो इतनी कम चल रही है, या यूं कहें कि हवा नहीं चल रही है। हवा अगर चलती तो उस CHRISTABEL के जो गालों पे जो उसके घुंघराले बालों की जो लट है वो हिलती, लेकिन कवि कह रहा है there is not wind enough in the air, वातावरण में इतनी सी भी हवा नहीं है, to move away the ringlet curl, कि वो रिंगलेट कर्ल को हिला सके, उसकी जो घुंघराले बालों की जो लट है वो हिला सके, from the lovely ladies cheek, उस लवली लेडी के चिक से।
There is not wind enough to thrill the one red leaf, the last of its clan. इतनी सी भी हवा नहीं है कि पेड़ पर जो अंतिम पत्ती है, वन रेड लीफ जो अंतिम पत्ती है, the last of its clan, जो इसके क्लेन की लास्ट होती है। क्लेन का मतलब होता है सगे संबंधी। सगे संबंधी से यहाँ पे पत्ते से मतलब है, यानी जो पत्तों में जो लास्ट पत्ता होता है, जो बिल्कुल लाल रंग का होता है, जो छोटा सा होता है, जो सॉफ्ट होता है, और वो पत्ती भी नहीं हिल रही है, हवा तो इतनी सी भी नहीं चल रही है। That dances as often as dance it can, वो पत्ती अक्सर हवा में हिलती रहती है। यहाँ पे पत्ती के लिए डांस बताया गया है, पर्सोनिफिकेशन किया गया है। नाचने का काम इंसान का है, लेकिन पत्ती के लिए बताया है that dances as often as dance it can, जो अक्सर हिलती रहती है, जो डांस करती रहती है। Hanging so light hanging so high, जो बहुत लाइट तरीके से लटकी रहती है, जो बहुत ऊंची लटकी रहती है। On the top most twig that looks up at the sky, जो सबसे ऊपर आसमान की ओर ऊंची लटकी रहती है। On the top most twig, twig मतलब टहनी, ऊंची, सबसे ऊंची टहनी पे जो लटकी रहती है, जो आसमान की ओर जाती है। तो फिर ये आवाज कहाँ से आ रही है? जब पत्ती भी नहीं हिल रही है, इतनी सी हवा नहीं चल रही है, तो आवाज कहाँ से आ रही है? हस beating heart of CHRISTABEL, CHRISTABEL का दिल धड़कने लगा। Jesus Maria sealed her veil, कवि यहाँ पर देवताओं को याद करता है। जैसे हम कभी रात्रि में कहीं बाहर जा रहे हों और डर जाते हैं तो फिर माता जी, भैरू जी, बजरंग बली का नाम याद करते हैं, हनुमान चालीसा याद आ जाता है। उसी तरह से यहाँ पर कवि कह रहा है Jesus Maria sealed her veil, हे भगवान बचाना CHRISTABEL को। She folded her arm beneath her cloak and stole to the other side of the oak. What she see there? She stole her arms beneath her cloak. उसने जो क्लोक पहन रखा था, उसने जो चोगा पहन रखा था, उसी में वह अपने हाथ जोड़ लेती है। जैसे हम जब डर जाते हैं तो मन ही मन हनुमान चालीसा का पाठ करने लग जाते हैं, जय बजरंगबली, जय बजरंगबली, जय माता जी, तू ही जाना। एंड स्टोल, और चुपके से, to the other side of the oak, वह उस ओक के दूसरी साइड पे जाती है। What she see there, और उधर जाते ही वो क्या देखती है? जैसे ही वो ओक के दूसरी साइड में जाती है तो वो क्या देखती है?
There she sees a damsel bright dressed in silken robe of white. वहां पे वो देखती है एक कुंवारी लड़की, डैमसल ब्राइट जो बहुत ज़्यादा चमक रही थी, dress in silken robe of white, और जिसने सिल्क के कपड़े पहन रखे थे। ड्रेस मतलब ड्रेस पहन रखी थी, in a silken robe, robe मतलब वस्त्र, ऑफ वाइट सफ़ेद, सफ़ेद रंग के सिल्क के वस्त्र पहन रखे थे, जो चुड़ैल थी, लेकिन अभी कभी हमें नहीं बताएगा कि वो चुड़ैल थी। That shadowy in the moonlight shone, the neck that made that white robe vain. The shadowy in the moonlight shone, और उस चंद्रमा की रोशनी में वो चमक रही थी। द नेक, उसकी जो गर्दन थी, that made white robe vain. Vain का मतलब होता है बेकार। उसकी जो गर्दन थी वो इतनी सफ़ेद थी कि सफ़ेद जो वस्त्र थे वो भी उसके सामने बेकार लग रहे थे। यहाँ पर कवि हमें उस लेडी का नाम नहीं बता रहा है अभी। अभी ये बताया कि उसने सफ़ेद रंग की ड्रेस पहन रखी थी और उसकी गर्दन तो इतनी सफ़ेद थी कि सफ़ेद रंग भी उसके सामने बेकार था। Her stately neck and arms were bare, her blue veined feet sandaled unsandaled were. देखो, हर स्टेटली नेक उसकी शाही गर्दन, आर्म्स और उसकी भुजाएं वर बेर विहीन थी, यानी उसकी गर्दन और उसकी जो भुजाएं थी वो ढकी हुई नहीं थी। हर ब्लू वेन फिट, और उसकी जो फिट मतलब उसके जो पैर थे उनकी ब्लू वेन दिखाई दे रही थी, नीली नीली नसें जिनमें ब्लड चल रहा था वो दिख रही थी, उसके पैरों की जो नसें थी वो दिख रही थी। अनसैंडल्ड वर, और उसने सैंडल नहीं पहन रखे थे। And wildly glittered here and there the gems entangled in her hair. And wildly glittered here and there, और बहुत बुरी तरह से चमक रहे थे। वाइल्डली ग्लिटर्ड, ग्लिटर का मतलब होता है चमकना। हियर एंड देयर, इधर उधर क्या चमक रहे थे। The gems entangled in her hair, वो मोती जो उसने अपने बालों में पहन रखे थे। एंटेंगल्ड का मतलब होता है उलझे हुए, उसके बालों में लगे हुए जो मोती थे वो बहुत बुरी तरह से चमक रहे थे। I guess it was frightful there to see a lady so richly clad as she, beautiful exceedingly. I guess, मैंने अनुमान लगाया, it was frightful there to see, ये बहुत बुरी चीज़ है। It was frightful, बहुत डरावनी चीज़ है। देयर टू सी, वहाँ पे इस तरह से देखना, किसको देखना, और लेडी, इस तरह की लेडी को, सो रिचली क्लैड, जो इतनी खूबसूरत तरीके से ढकी हुई हो। क्लैड का मतलब होता है ढकी हुई।
ब्यूटीफुल एक्सीडिंगली, और जो अत्यधिक खूबसूरत हो। कवि कह रहा है कि इतनी खूबसूरत लेडी और इतने जिसने जेवर पहन रखे हैं, ज्वेलरी जिसने पहन रखी है, और उसको इस तरह से जंगल में देखना वास्तव में ही बहुत डरावना था। Mary mother save me said CHRISTABEL and who are thou. Mary mother, हे माता जी, हे माता रानी, सेव मी नाउ, मुझे बचाना। सैड CHRISTABEL, CHRISTABEL ने कहा, एंड हु आर दाउ, और तुम कौन हो। और उस लेडी से पूछा कि तुम कौन हो। मेरी मदर, हे माँ मुझे बचाना, मुझे। सैड CHRISTABEL, CHRISTABEL ने कहा, एंड हु आर दाउ, तुम कौन हो। उस लेडी से पूछा हु आर दाउ। अब हम देखते हैं कि वो लेडी क्या रिप्लाई देती है, और इसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा दूसरे वीडियो का, जो इसका सेकंड पार्ट होगा। इसके लिए आप चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.